आज हम unboxing करने वाले stringing machine जैसे कि आप देख सकते हूं यह आपको तीन बड़े-बड़े box देखने को मिल जाते हैं जब भी हम को stringing machine देखते हैं तो वो पूरे single structure में रहता है लेकिन जम से लेने जाते तो आपको ऐसे type की box देखने को मिल जाएंगे जिसके अंदर machine and other parts है तो सब सबसे पहले हमें इसके machine and other parts को बहार निकालना पड़ेगा इन उसके बाद assemble करना पड़ेगा तो चलिए हम करते हैं अनबाउग पैकिंग की बात करें तो पैकिंग काफी बढ़िया हुई है जैसे कि आप देख सकते हो यह हमारा manual ठीक है कैसे करना है तो आइधिंग यह स्टेंड का नीचे पार्ट है तो इसे भी हमें फिक्स करना पड़ेगा तो यह इसका नीचे वाला पार्ट है माने स्टेंड है तो अभी हम स्टेंड को पहले जोड़ेंगे आपको पूरा लुक दिखा देता हूं इसके बाद यह दो ठोक फिर अन्बॉक्स करना वागी है तो इसको पहले जोड़ देते हैं यह हील क्यों रहा है ठीक है चल पर पाकिंग तो काफी बढ़िया हुई है जदिए आप देख सकते हैं इसके ओपर जो मशीन यह वाली यहां फिक्स करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था नेकिन यहां नीचे में थोड़ा सा हमने कुछ का और उसके बाद फिर वाहां ठीक हो गया और उसके बाद इसके यहां लगाएंगे और फिर वो जो रैकेट का जो उपर में जहां टेंशन करते हैं वो आले को इसके उपर लगाना है और वो अब बददददट अब एकजम वो बद आलना सीधा हुआ है तो गाईथ हमने सारे पार्ट को असेंबल करने जैसे के आप देख सकते हो एंडिकने में काफी ज्यादा खुबसूरत लग रही है इक श्टिंग मशीन जो आमने stringing machine लिए है वो leaning की electronic stringing machine है जिसका model ले में E8000 यहां हम इसे E8800 भी बोल सकते हैं यह multi-purpose stringing machine है जिसमें आप bandminton racket के अलावा tennis racket squash racket भी use कर सकते हो साथ इसाथ maximum string tension की बात करें तो यह खीच सकता है 11 LBS से लिका 90 LBS तक लेकिन उतना ज्यादा use नहीं होता bandminton की specifically बात करूं तो 18 LBS से 30 LBS तक maximum लोग use करते हैं बाकि जो international players रहते हैं जो एक्दम highest level पर कहलते है वो 32-35 LBS use करते हैं and manufacture की बात करूं तो यह जो machine बनी है Taiwan में आपको थोड़ा सा पास से यह machine दिखा देता हो तो जैसे कि आप देख सकते हो नीचे मैं आपको चार लेक्स देखने को मिल जाएंगे जिसके नीचे में rubber feet जो कि आपके stable रखता है पिसलने से बचाता है आपके stringing machine को एंड यह हमारा है outer tube देखने को जैसे को मिल जाता है यह stand बोलते हैं इसमें leaning के branding हुई है and उसके बाजू में आपको यहाँ को locking knob देखने को मिल जाता है and यह हमारा height adjustable knob जो इसका inner tube है वो attach है इसके machine के base से तो हम इसे इसको खीच के इसको ऊपर निचे कर सकते है height adjust कर सकते अपने हिसाब से यह हमारा stringing reel holder ठीक है तो हम उपर आते है and जिसके आप देख सकते हो यह हमारा racket frame holder है जिसके आप देख सकते हो तो हम इसे थोड़ा सा adjust करक देखने को मिल जाती है जैसे कि आप देख सकते हो तो जब यहां खीचने के बाद यहां को टैट करते हैं कि में आपको आगे बता हूं का वह से यहां आपको LCD डिस्प्लेइ देखने को मिल जाता है इसके बाजू में चोटे-चोटे बटन है, सॉफ्ट बटन है, यह एक्शुली मेजर पाट है इस मशीन का, साथे-साथ यहाँ on-off का बटन देखने को मिल जाता है, यहाँ लीनी की ब्रैंडिंग, तो यहाँ आपको दो ड्रॉर देखने को मिल जाते हैं, जो जो बैन मेंटर एं श्टिंग मशीन से लेटर आप यहाँ एक्विप्मेंट सरकते हो, जैसे कि आप देख सकते हो, ठेक है, यहाँ भी कुछ थोड़ा टेबल टाइप का बना है, तो यहाँ भी आपको समान वगरा रख सकते हो, जैसे कि मैं बताया था, यहाँ जैसे रैकेट लगा के उसका जो स्ट्रिंग को यहाँ लगाने के बाद फिर अपन यह करते हैं, तो यह फिर उतने टैंशन में खिचाता है, जैसे कि आप देख सकते हो, यह हैं रीजन क्या है कि मैंने यह स्ट्रिंग मशीन लिया तो इसका दो रीजन है, सबसे पहला रीजन यह है कि जो मैं सहर में रहता है, जिसका नाव में माज अमुंद, वहाँ कोई भी ऐसी इलेट्रोनिक स्ट्रिंग मशीन नहीं है, तो हमें क्या होता है, जब भी में रैकेट का जब गड़ तो हमें यहां ते 50-60 km दूर जाके वहाँ देना पड़ता है, फिर वह एक अपते बात देते हैं, तो काफी सारे difficulty phase होता है मेरे को, और काफी सारे लोगों को यहां जितने भी बार्मिंटन खेलते हैं, तो मैं सोचा कि यहां setup करना better रहेगा सब के, जो difficulty phase करते वो नहीं करना पड़ेगा, दूसरा reason यह है कि हम काफी सारे racket review-view करते हैं, तो मुझे लगता है कि string के बारे में, tension के बारे में, racket के बारे में और अच्छे से knowledge बढ़ेगा, Leaning में आपको काफी सारी machine देखने को मिल जाती है, like stringing machine, जिसका नाम है M660, M770, यह दोनों आपको manual stringing machine देखने को मिल जाएगा, उसके बाद E7000, उसके बाद आता है E7500 Pro, E8000 जो की हमारे पास है, और इसे हम E8800 भी बोलते हैं, जो final है E5000, तो अगर आपको कोई stringing machine लेना है, तो मैं description में detail देदूँगा, आप वहां से जाके ले सकते हैं, I mean वहां contact करके ले सकते हैं, इस stringing machine की price की बात करें, तो यह हमें 3 lakh rupees के round देखने को मिला, and काभी time से मैं सोच रहा था था इसको लेने में, अभी जाके finally हम ले पाएं, तो यह थी हमारी आज की वीडियो, जिसमें हमने अन्बॉक्स किया रिव्यू किया एक stringing machine को, and आशा करता हो कि यह वीडियो आपको थोड़ी सी अलग लगी होगी, थोड़ी सी अच्छी लगी होगी, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कॉमेंट करें और सब्सक्राइब करें, और आपको कोई बीडाउट अब आटमिंट से लिटें, तो निचे कॉमेंट बॉक्स पर कॉमेंट करें, जहां आप स्ट्रिंग से लिटेंड मशीन वगरा खुल करने रहा है, अन्याज स्विच ओन करते हैं,